नमस्कार, मैं भाषा और इस समय हम न्यूज़ क्लिक टीम के साथ खड़े हैं अलीगढ़ में, देश के एक ऐसे ऐतिहासिक व्यक्ति के घर में जिन्होंने किस तरह से इतिहास को देखा जाना चाहिए, समझा जाना चाहिए, वर्तमान और भविष्य की ओर इतिहास की डोर किस तरफ ले जाती है, Living Legend इरफ़ान हबीब के घर। इरफ़ान हबीब जिन्होंने खुलकर बताया कि जो नफ़रत की राजनीति है वह किस तरह से जर्मनी के दौर में, एक ऐसे दौर में जहां बड़े पैमाने पर मानवता की हत्या की गई थी, उस दौर में भारत को ढकेल सकती है। हम जानने की कोशिश करेंगे कि जिस समय उत्तर प्रदेश चुनावी समर से गुजर रहा है वह इस मुल्क को, इस प्रदेश को कैसे देखते हैं। मौजूदा दौर किस तरह से आप देखते हैं और आप हमें सलाह देते हैं, हम कैसे देखें?
देखिए, ये बहुत ख़तरनाक ज़माना है, इसलिए कि जब धर्म का इस तरह से इस्तेमाल किया जाए तो मुल्क गलत रास्ते पर बहुत जा सकता है। सिर्फ धर्म का इस्तेमाल नहीं है आजकल, बल्कि कौम या रेस का इस्तेमाल भी हो रहा है कि हम आर्या हैं, हिंदू हिंदू मत हमारा मज़हब है। तो इससे लोग लोगों को अपनी तरफ लाल जो प्रेजेंट रजीम है वो ले आता है। ऐसे ही हमने नाजीज़ का देखा था, वो भी अपने आप को आर्यन कहते थे और जो भी उनके अपोनेंट्स होते थे, उनको जो उनके मुखालिफ होते थे, उन उनको जेल में उन्होंने बंद करना शुरू कर दिया। यहाँ भी वो हालत तो नहीं हुई है, लेकिन दू, दूसरे धर्मों को बुरा भला कहना आम हो गया है। और इसलिए जब धर्म पे अपील होती है और उसी के साथ ज़ात पात को बढ़ाया जाए तो बहुत ख़तरनाक हालत हो सकती है हमारे देश के लिए। इसलिए हम हम लोगों को समझना चाहिए कि जो भी अपने देश को बचाना चाहते हैं उन सब में एकता होना चाहिए, ताकि इस रजीम की, इस सरकार की जो बढ़ती हुई ताकत है उसको रोका जा सके।
खाली एक चीज़ आपसे और जानना चाहती थी, इतना पढ़ने लिखने वाले लोगों से या पढ़ाई लिखाई से इतनी चिढ़ क्यों है इस इन हुक्मरानों को? लगातार पढ़ाई से लोगों को दूर कर रहे हैं, यहाँ तक कि जो एग्ज़ाम्स हैं उनका जो पूरा का पूरा पैटर्न चेंज किया गया, उससे क्या हासिल क्या करना चाहते हैं?
देखिए, एक तो वो पूरे सिलेबस को बदल बदलना चाहते हैं। वो ये नहीं चाहते हैं कि साइंटिफिक टेम्परामेंट हो, लोग साइंस की बातों की तरफ जाएं। वो तो ये चाहते हैं कि जो वो गलत बातें कह रहे हैं वो देश में शामिल की जाएं, पूरे सिस्टम में शामिल हों। तो इसलिए हर बहाने से वो ये कोशिश कर रहे हैं कि सिलेबस बदला जाए और वही इम्तहान कंडक्ट करें। आपने देखा है कि तमाम सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का एक ही सिलेबस होगा जिसमें एडमिशन एग्ज़ामिनेशन होगा। उसमें ख़ास तौर से सोशल साइंसेज़ में और ख़ास तौर से इतिहास या हिस्ट्री में वो बिल्कुल हर चीज़ बदल देंगे। तो वो अपनी जो आइडियोलॉजी है, आइडियोलॉजी क्या है, जो अपना कम्युनलिज्म है, उसको वो हिंदुस्तान में इस तरह से फैलाना चाहते हैं।
जी। क्या लोग जो पढ़ा लिखा तबका है, जो अपने बच्चों को बाहर भी भेजना चाहता है देश दुनिया में, वो भी इसके लिए तैयार है या अंदर से वो परेशान होगा?
इस पे मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, मुझे उनके मालूम नहीं कि हिंदुस्तान की जो मिडिल क्लास है वो क्या सोचती है, लेकिन बज़ाहिर तो ये मालूम होता है कि उनको कोई इसमें परेशानी नहीं है ख़ास।
जी। ये दौर कब तक चलेगा हबीब साहब? आपने तो आ, आपके ज़रिए हमने इतिहास को समझना, देखना, सुनना आ, बहुत सीखा है। आपने बहुत दौर देखे हैं, आप नब्बे साल में हैं। आ, कैसे हम देखें आगे का रास्ता?
देखिए, इतिहास पढ़ने से अगला रास्ता तो नहीं खुलता है। इतिहास इसलिए तो ज़रूरी है कि जो पिछली ज़माने में हमने गलतियाँ की थी वो हम ना करें, लेकिन अगर इतिहास ही को झूठा कर दिया जाए, झूठा इतिहास दिया जाए, तो वह बात भी देश में नहीं पहुंचती। इसलिए असल इसलिए जो पूरा ये सिलेबस बदल रहा है उसमें ख़ास तौर से इतिहास की तरफ इनकी नज़र है। और ख़ास तौर से अब ये कहन कि जो राष्ट्रीय आंदोलन था हमारा, उसको बिल्कुल ये गलत पेश कर रहे हैं और जो कुछ आज़ादी के बाद हमें देश में तरक्की हुई उसको भी गलत बता रहे हैं। मसलन ये कहते हैं कुछ हुआ ही नहीं तो किसानों को ज़मीनें किसने दी, हिंदू कोड कौन लाया जिससे महिलाओं के पूरे राइट्स आए,
और नेहरू जी से खास प्रेम है।
पब्लिक सेक्टर, हाँ हाँ पब्लिक सेक्टर किसने बिल्ड किया जिससे पूरा हिंदुस्तान इंडस्ट्रियलाइज हुआ। आजकल जो हमारे साइंस के इंस्टीट्यूट्स हैं वो सब उसी वक्त बने। तो ये जो हमारे अचीवमेंट्स हैं उन पर ये पर्दा डालकर बिल्कुल इतिहास को गलत बयाना बताना चाह रहे हैं। तो ज़ाहिर है जब लोग गलत बातें सुनेंगे तो उसमें वो यकीन करने लगेंगे।
जी। तो ये दौर जाएगा जैसे बाकी जुल्मों के दौर गए हैं या लंबा चलेगा?
अब ये तो पता नहीं, ये तो अब हमारी इन भारत के लोगों की अकल पर है कि कब सीखेंगे हम लोग।
आंदोलनों से कुछ राह मिलती है?
नहीं, आंदोलन तो ज़रूरी हैं और ख़ास तौर से किसान आंदोलन और सिटीज़नशिप एक्ट के ख़िलाफ़ आंदोलन हुआ, वो बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये भी हमें मालूम होना चाहिए कि इनके पास शक्ति भी बहुत है और बहुत से लोग इनके साथ हैं।
इरफ़ान हबीब जिन खतरों के बारे में बात कर रहे हैं, वह हम सब जो भारत से प्यार करते हैं, जो अपने कॉन्स्टिट्यूशन से प्यार करते हैं, हम सब उससे वाकिफ़ हैं, उन्हें लेकर चिंता में हैं। सवाल सबसे बड़ा ये है कि जब उत्तर प्रदेश चुनाव में जा रहा है, चुनावी बिगुल बज चुका है, हमारे इर्द गिर्द नफ़रत का सैलाब उमड़ रहा है, ऐसे में भारतीय मतदाता क्या इन खतरों का जवाब देगा, वोट देकर, बदलाव करके? शायद यह सवाल इस ऐतिहासिक बिल्डिंग जहां मैं खड़ी हूं, जो तकरीबन नब्बे से अधिक साल पुरानी है, वह पूछ रही है अपने इस मुल्क से।